नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर रचित गुलाटी है, मैं मेडिकल डायरेक्टर हूँ SAAOL Ortho Care का। दोस्तों, घुटने में दर्द एक बहुत इंपॉर्टेंट समस्या बन चुकी है हमारे देश में। इसके साथ साथ दूसरे जोड़ों में भी दर्द, कूल्हे के जोड़े का बात करें, एड़ी, कंधा, कोनी, कलाई, ये सब में बहुत इंपॉर्टेंट समस्या बन चुकी है। अक्सर पेशेंट हमारे पास जोड़े के दर्द को लेके आते हैं। जोड़े के दर्द का सबसे प्रमुख कारण होता है अर्थराइटिस। अगर मैं आसान भाषा में आपको अर्थराइटिस का मतलब बताऊं तो आर्थ्रोस का मतलब ग्रीक में होता है जॉइंट या जोड़ा, और आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लेमेशन या जलन। अक्सर पेशेंट मुझे आके बोलते हैं कि सर हमको अर्थराइटिस हो गया है, या हम कैसे पहचाने कि कहीं हमको अर्थराइटिस हुआ है कि नहीं, या हमारे जोड़े में जो दर्द हो रहा है उसका कारण अर्थराइटिस है या और कुछ है। तो मैं आज आपको सात इंपॉर्टेंट लक्षण बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखने हैं, जो दर्शाते हैं कि आपको अर्थराइटिस है कि नहीं। यदि वो सात लक्षण आपको हैं तो आपको अर्थराइटिस डेफिनेटली है और आपको डॉक्टर को दिखाने की तुरंत से तुरंत जरूरत है। दोस्तों, पहले लक्षण की अगर बात करें तो वो होता है दर्द। दोस्तों, दर्द बहुत सारे टाइप्स का होता है। नर्व का दर्द होता है, झिंझनाहट, जलन, सूनापन की फॉर्म में। पर अर्थराइटिस का जो दर्द होता है वो डीप होता है, जोड़े में होता है और जोड़े के किसी भी मूवमेंट के अंदर अर्थराइटिस का दर्द होता है। अक्सर हम लोग देखते हैं कि हमारे जोड़े में दर्द तो हो रहा है, स्पेशली कंधे में, परंतु वो एक पर्टिकुलर मोशन में हो रहा है, यानी सामने उठाते वक्त हो रहा है या साइड में उठाते वक्त हो रहा है, पीछे लेके जाते वक्त हो रहा है। परंतु यदि आपके जोड़े में हर तरफ हर मूवमेंट के अंदर अगर दर्द हो रहा है आपको, यानी pain in all the planes of movement अगर आपको हो रहा है तो वो अर्थराइटिस दर्शाता है, यानी आपके जोड़े के बीच में ही प्रॉब्लम है, चाहे वो फ्लूइड में प्रॉब्लम है, चाहे वो ग्रीस में या कार्टिलेज में प्रॉब्लम है, परंतु वो है अर्थराइटिस ही आपके जोड़े में pain का कारण। दोस्तों, दूसरा इंपॉर्टेंट लक्षण होता है सूजन। जब अर्थराइटिस होता है या इन्फ्लेमेशन होती है या जलन होती है वहां पे, तो धीरे-धीरे फ्लूइड जॉइंट में बनने लगता है। वो फ्लूइड जब बनने लगता है तो बॉडी को सूजन की फॉर्म में दिखता है। वो सूजन जब होती है तो उसकी वजह से जॉइंट कैप्सूल जो हमारी है, यानी जोड़े के आसपास जो एक कैप्सूल होती है, वो कैप्सूल भी टाइट होने लगती है ऑब्वियसली, क्योंकि उसके अंदर स्पेस लिमिटेड होता है और वो सारा का सारा स्पेस फ्लूइड भरने लग जाता है, जिसकी वजह से सूजन आपको दिखती है और दर्द भी काफ़ी तीव्र हो जाता है। तो यदि आपको दर्द है साथ में सूजन है तो यह अर्थराइटिस का इशारा है। दोस्तों, तीसरा इंपॉर्टेंट लक्षण होता है पैल्पेबल वार्मथ।
यदि आप देखते हो कि एक पर्टिकुलर जोड़ा आपका ज़्यादा गर्म है दूसरे जोड़े से, अगर आइडियली मैं बात करूँ तो temperature difference of more than 1.5 degree Celsius अगर होता है तो वो दिखाता है कि आपको एक्टिव इन्फ्लेमेशन हो रहा है या जलन हो रहा है उस जोड़े की तरफ, जिसका कारण अर्थराइटिस ही है, जिसका कारण जोड़े में इन्फ्लेमेशन ही है। तो पैल्पेबल वार्मथ एक इंपॉर्टेंट लक्षण बन जाता है। दोस्तों, चौथा इंपॉर्टेंट लक्षण होता है एरिथेमा यानी रेडनेस। जब इन्फ्लेमेशन होती है, जलन होती है, तो ब्लड फ्लो उस जॉइंट की तरफ बढ़ जाता है। वो ब्लड फ्लो जॉइंट में बढ़ने की वजह से वो एरिया में लालिमा हो सकती है। उस लालिमा को हम अंग्रेजी में एरिथेमा बोलते हैं और वो एक इंपॉर्टेंट लक्षण होता है अर्थराइटिस का। पांचवा इंपॉर्टेंट लक्षण होता है अर्ली मॉर्निंग स्टिफनेस। जब हम एक जोड़े को बहुत देर तक स्टैटिक पोजीशन में या बिना हिलाए रखते हैं, जो कि अक्सर रात को होता है जिस समय हम सोते हैं, उठने के बाद उस जोड़े के अंदर स्टिफनेस आ जाती है या जकड़न आ जाती है। यदि वो जकड़न 60 मिनट से ज़्यादा है, यानी एक घंटे से ज़्यादा तक वो जकड़न रह रही है, तो वो एक्टिव अर्थराइटिस की वजह से, जिसका कारण इन्फ्लामेटरी अर्थराइटिस होगा। चाहे वो रूमेटॉइड अर्थराइटिस की बात करें, ankylosing spondylitis, reactive arthritis, gout या यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स की वजह से, या पोस्ट वायरल, वायरल होने के बाद जो अर्थराइटिस होता है, ये सब इन्फ्लामेटरी अर्थराइटिस होते हैं और ये घिसावट या ऑस्टियोआर्थराइटिस से अलग होते हैं। तो यदि आपको अर्ली मॉर्निंग स्टिफनेस 60 मिनट से ज़्यादा है तो वो भी एक्टिव अर्थराइटिस दर्शाता है। दोस्तों, छठा इंपॉर्टेंट लक्षण होता है डिफॉर्मिटी। स्पेशली अगर घुटने की हम बात करें तो कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, बाओ लेग्स हो जाती है, यानी घुटनों में एक टेढ़ापन आ जाता है, जो कि एक अर्थराइटिस की वजह से ही होता है। और भी जोड़ों के अंदर डिफॉर्मिटी आ सकती है। हाथों के जोड़ों में रूमेटॉइड अर्थराइटिस की वजह से बहुत सारी डिफॉर्मिटीज हो सकती हैं, चाहे हम स्वान नेक डिफॉर्मिटी की बात करें, ब्यूटेनियर्स डिफॉर्मिटी की बात करें, जेड डिफॉर्मिटी की बात करें थंब के अंदर, ऐसी बहुत सारी डिफॉर्मिटीज भी हाथों के जोड़ों में आ सकती हैं। आपकी एड़ियों में या पाँव में डिफॉर्मिटी आ सकती है। घुटने में जैसे मैंने पहले आपको बताया बाओ लेग्स हो सकती है। तो यदि आपके जोड़े में डिफॉर्मिटी आ गई है तो उसका कारण अर्थराइटिस है। दोस्तों, सातवां इंपॉर्टेंट और अनदेखा कारण होता है वेस्टिंग ऑफ द मसल्स. जब जोड़े में अर्थराइटिस होता है तो उसके आसपास के मांसपेशियां या मसल्स के ऊपर दुगुनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है बॉडी के कार्य को कराने की। जो उस जोड़े का काम है उसको करने के लिए मसल्स के ऊपर एक एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है और धीरे-धीरे वो मसल्स आपके कमजोर होने लगते हैं, दुर्बल होने लगते हैं और उस मसल्स में वेस्टिंग भी दिखने लगती है, यानी उन मसल्स का जो बल्क है वो भी हल्का होने दिखता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट लक्षण होता है अर्थराइटिस का। तो एंड में समअप अगर मैं करना चाहूँ तो यदि आपको दर्द है।
सूजन है, जकड़न है, लालिमा है, डिफॉर्मिटी अगर आपके जोड़े में आ गई है, आसपास की मांसपेशियां यदि आपकी कमजोर या दुर्बल होने लग गई है तो वो अर्थराइटिस का इशारा है और आपको जल्द से जल्द डॉक्टर को कांटेक्ट करने की ज़रूरत है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे जानकारी भरे वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। Thank you.